तरजमान अमरीकी मेगमा खारजा नेट प्राइस ने वशिंटन में प्रेस कॉन्फरेंस करते हुए कहा कि अमेरिका ने पाकिस्तान के लिए इमदाद मजीद बढ़ा दी है अमेरिका ने मजीद सो मिलियन डॉलर्स इजाफी इमदाद देने का एलान के दिया है जिसके बाद पाकिस्तान के लिए अमरीकी इमदाद 200 मिलियन डॉलर से जाइद हो गई है नेट प्राइस ने कहा कि इमदाद, खुराग, तिब इमदाद, जराद और तामीर नो के लिए इस्तमाल होगी Last year's debt in Pakistan, the U.S. government has worked closely with Pakistan to provide funding assistance for flood response, food security, disaster preparedness, and capacity-building efforts. I am pleased to share that today the United States announced an additional $100 million of recovery and reconstruction funding, bringing our total contribution to over $200 million. The new $100 million in funding will be used for flood protection and governance, disease surveillance, economic growth and clean energy, climate-smart agriculture, food security, and infrastructure reconstruction. The funding also includes humanitarian assistance to support flood relief and recovery efforts in refugee hosting areas. अवाम को एक तौफ़ा ये दिया कि अवाम को पता चल गया कि पाकिस्तान का मीडिया क्या है. साल 2022 में सबसे ज्यादा देखे जाने वाला चैनल बोल न्यूज रहा नमबर वन. हमने बहुत सारे शोज और ट्रांस्पिक्टिंस की पूरा साल मुसलसल जदो जहरत में निकल गया कि ये वोट अव कॉंपेटन्स के पीछे कौन लोग ने? तोड़े रेटिंग के सब धी रिकॉर्ड सोशल मीडिया पर भी सबसे ज्यादा तेजी से 2.4 बिलियन व्यूज का संगे मिल अबूर किया. एंकर्स को भी अवाम में सबसे ज्यादा मक्बूलियत भूली और सोशल मीडिया पर भी बोल रहा सब पर भारी.